नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Daily Study में। इस वीडियो में देखेंगे जनरल नॉलेज का बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न जो प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है। स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं Daily Study चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही Bell आइकन पर क्लिक करें ताकि आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल पाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक, तैमूर लंक ने भारत पर आक्रमण कब किया? इसका उत्तर होगा तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर दो, किस सुल्तान के दरबार में सबसे अधिक गुलाम थे? इसका उत्तर होगा बलबन। क्वेश्चन नंबर तीन, किस सुल्तान ने बेरोजगारों को रोजगार दिया? इसका उत्तर होगा फिरोज शाह तुगलक। क्वेश्चन नंबर चार, किस शासक को भारत के इतिहास में बुद्धिमान पागल कहा जाता है? इसका उत्तर होगा मोहम्मद बिन तुगलक। क्वेश्चन नंबर पांच, कौन सा शासक अपनी राजधानी दिल्ली से दौलताबाद ले गया था? इसका उत्तर होगा मोहम्मद बिन तुगलक। क्वेश्चन नंबर छह, तुगल तुगलकनामा की रचना किसने की? इसका उत्तर होगा अमीर खुसरो। क्वेश्चन नंबर सात, अमीर खुसरो ने किस भाषा के विकास में अग्रणी भूमिका निभाई? इसका उत्तर होगा खड़ी बोली। क्वेश्चन नंबर आठ, भारत में पोलो खेल का शुभारंभ किसके समय में हुआ? इसका उत्तर होगा तुर्कों के समय। क्वेश्चन नंबर नौ, कौन सा शासक दान दक्षिणा में अधिक विश्वास रखता था तथा उसने दीवान ए खैरात नामक विभाग की स्थापना की? इसका उत्तर होगा फिरोज शाह तुगलक। क्वेश्चन नंबर दस, किस संगीत यंत्र को हिंदू मुस्लिम गान का सर्वश्रेष्ठ यंत्र माना गया है? इसका उत्तर होगा सितार को। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, संगीत की हिंदुस्तानी शैली के जन्मदाता कौन है? इसका उत्तर होगा अमीर खुसरो। क्वेश्चन नंबर बारह, संगीत की कव्वाली शैली के जन्मदाता कौन है? इसका उत्तर होगा अमीर खुसरो। क्वेश्चन नंबर चौदह, अनुकूल परिस्थितियों होने पर भी गुलाम वंश के शासक अपने साम्राज्य का विस्तार क्यों नहीं कर पाए? इसका उत्तर होगा मंगोल आक्रमण का भय होने के कारण। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, किस शासक को द्वितीय सिकंदर अथवा सिकंदर सानी कहा जाता है? इसका उत्तर होगा अलाउद्दीन खिलजी। क्वेश्चन नंबर सोलह, सिक्कों पर खलीफा का नायब किस सुल्तान को माना गया? इसका उत्तर होगा फिरोज शाह तुगलक। क्वेश्चन नंबर सत्रह, अढ़ाई दिन का झोपड़ा नामक मस्जिद किस शासक ने बनवाई? इसका उत्तर होगा kutubdin abak. क्वेश्चन नंबर अठारह, कौन सा शासक स्वयं को ईश्वर का अभिशाप कहता था? इसका उत्तर होगा चंगेज खां। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, मध्यकालीन भारतीय राजाओं के संदर्भ में फिरोज तुगलक के शासन की विशेषता क्या थी? इसका उत्तर होगा गुलामों के लगल विभाग दीवान ए बंदगान की स्थापना। क्वेश्चन नंबर बीस, दिल्ली का वह सुल्तान जिसने भारत में नहरों का जाल बिछाया कौन था? इसका उत्तर होगा फिरोज शाह तुगलक। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, किसके कहने पर अलाउद्दीन खिलजी ने सिकंदर के समय विश्व विजय की योजना को ठुकरा दिया? इसका उत्तर होगा अलाउक मुल्क।
क्वेश्चन नंबर 22, किस शासक ने सैनिकों को भू अनुदान के स्थान पर नगद वेतन देने की प्रथा चलाई? इसका उत्तर होगा अलाउद्दीन खिलजी ने। क्वेश्चन नंबर 23, किसने भूमि मापने के पैमाने गज ए सिकंदरी को प्रचलित किया? इसका उत्तर होगा सिकंदर लोदी। क्वेश्चन नंबर 24, किस मुस्लिम शासक ने सिक्कों पर लक्ष्मी देवी की आकृति बनवाई? इसका उत्तर होगा मोहम्मद गौरी। क्वेश्चन नंबर 25, अलाउद्दीन खिलजी का राजदरबारी कवि कौन था? इसका उत्तर होगा अमीर खुसरो। क्वेश्चन नंबर 26, किस शासक ने अपना उपनाम अबुल मजहद रखा था? इसका उत्तर होगा मुहम्मद बिन तुगलक। क्वेश्चन नंबर 27, रजिया बेगम को मारने में किसका हाथ था? इसका उत्तर होगा बहराम शाह। क्वेश्चन नंबर 28, जवाबित किससे संबंधित है? इसका उत्तर होगा राज्य कानून से। क्वेश्चन नंबर 29, अलाउद्दीन के बचपन का नाम क्या था? इसका उत्तर होगा अली गुरसप। क्वेश्चन नंबर 30, कौन सा शासक बाजार के अंदर घूमकर बाजार का निरीक्षण करता था? इसका उत्तर होगा अलाउद्दीन खिलजी। क्वेश्चन नंबर 31, किस पुस्तक में मुहम्मद बिन तुगलक के शासन की घटनाओं का वर्णन है? इसका उत्तर होगा रेहला। क्वेश्चन नंबर 32, जलालुद्दीन फिरोज खिलजी सुल्तान बनने से पहले कहाँ का इख्तदार था? इसका उत्तर होगा बुलंदशहर का। इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा लाइक एवं शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, साथ ही बेल आइकन पर क्लिक करना। धन्यवाद।